आदाब नाजरीन में नाज मिर्जा आवाम टीवी खबर नामे में आपका खेर मगदम है आये डालते हैं सुबसे पहले आज की हम सुर्खियों पर एक नजर बच्चा मजदूर एक लानत है किसके लिए एक सवाल अगर हकुमत इसको गलत समझती है तो महकुमजात इसको रोकते क्यू नहीं अगर महकुमजात रोकते है तो फिर ये बच्चा मजदूर कैसे हकुमत की फलाई इसकी माजसे भरपूर इस्तिफादा करें क्यूंकि ये आपका हक है मुसल्मानों की सुरतिहाल का जायजा लेने पहुचे बीजेपी कमिशन के चेर्में का मशवरा उन्होंने मुसल्मानों से मुक्तलिफ इस्तिफसाराथ किये बीजेपी को उत्तर परदेश और उत्तर खंड में शांधर कामयाभी बीजेपी में जशन का माहूल ये मोदी की करिश्माती शख्सियत का नतीजा है बीजे पी खायदीन का बयान टरम्प ने फरिस्तिनी सदर को वाइट हाउस मदू किया टरम्प इस खिते में अमन मुजाकिरत के खवा है उन्होंने कहा के बहमी बाची थी अमन की राह हमवार करेगी नाजरीन खबरों के आगास से खबल सुनने की सादत हासिल करेंगे इर्शाद रब्बानी और फर्मानी नबवी बिसमिल्लाहि रुष्मान रहीम अल्लाज जल के नाम से शुरू जो बड़े महर बार नियायती रहम वाले है इनके पास तो इनके रब की निशानियों में से कोई निशानी ऐसी नहीं आई जिससे ये बिरुखी न बढ़ते हों और इनसे जब कहा जाता है कि अल्लाह ताला के देवे में से कुछ खर्च करो तो ये कुफार एमान वालों को जवाब देते हैं कि हम उन्हें क्यों खिलाएं जिने अगर अगर अल्लाह चाता तो खुद खिला पिला देता तुम तो हो ही खुली घुमराई में वो कहते हैं कि ये वादा कब होगा चच्चे हो तो बतलाओ उन्हें सिर्फ एक सक्त चीख का इंतिजार है जोने आप पकड़ेगी और ये बहाम लड़ाई जगड़े में ही होंगे इस वक्त ना तो ये वसीयत कर सकेंगे और ना अपने अहल और आयाल की तरफ लोट ही सकेंगे सुरह यसीन आयच च्छे अलीस ता पचास बिस्मिल्लाहि रह्मार रहीम अल्लाह सुवाना ताला के नाम से शुरू जो बड़े महरवार नहायती रहम वाले हैं तजबी के अलावा सजदे में मतादी दुआएं हादिस से शाबित है अजदत अलीर रजियल्लाहनु से रिवायत है कि नभी करीम सल्लाह अल्लाह सल्म शिजदे में ये दौा पड़ा करते थे आई अल्लाह मैंने तुझे सजदा किया तुझ पर एमान लाया और अपने आपको तेरे हवाले कर दिया मेरे चेहरे ने इस जाद पाक को सजदा किया जिसने उसे पैदा किया इसकी बहतरी सुनत बनाई उसने उसे कान और आखें दी लहाज़ा बाबरकतो अल्लाह ताला जो बहतरी इन खालिख है अब खबरी तफसील से बी सी कमिशन का दौरा कामरेडी मुसल्मानों की पसमादा सुरत हाल का जायजा लोगों ने बताया के सरकारी मलाजिमतें और बैंकलोन इनको नहीं मिलता और इनके बच्चे इसकुलों में बुनियादी सहुलतों से महरूम है बी सी कमिशन का चारुकनी वफद चेर्मेंट बी सी कमिशन बी अस रामलो की ख्यादत में 10 मार्च को कामरेडी का दौरा किया सबसे पहले कमिशन ने अपने जायजाती दौरे का आगास दरगा निरन जशाह के मैदान से किया कमिशन ने वाड नबर 221 में मुसल्मानों से मुलाखाद करते हुए इनकी सुरत हल का जाइजा लिया रियास्ति हुकूमत मुसल्मानों को 2 अफिस्द तहाफूजात की फराहमी की खवा है और इसके लिए वो मुक्तलिफ एकदामात करते हुए बार अफिस्द मुसल्म तहाफूजात को यखिनी बनानी की रहा हमवार कर रही है खबल एजी हुकूमत ने सुदीर कमेटी का खयाम अमल में लाया था जिसमें बताया गया कि मुसल्मान इंत्याही बासमान दतर जिन्दगी गुजारने पर मजबूर है और मुसल्मानों की एक बड़ी तादाद जिन्दगी की कई एहम सहुलतों और जरूरतों से महरूम है इस रिपोर्ट के तनाजूर में बीसी कमिशन को ये जुम्मेदारी दी गई कि बीसी जम्रबंदी में इस पसमान दतर मुसल्म तबखे को किस हद तक हिसेदारी फरहम की जा सकती है और इसका जायजा लेने के लिए ही बीसी कमिशन के चारुकनी वफद ने कामरेडी का दोरा किया कमिशन ने चेर्में रामलू की खियादत में मुसल्मानों से गुफतगू की और इनके मियारे जिन्देगी का जायजा लिया इस मौके पर खवातिन की बड़ी तादाद ने 12 फिस्द मुसलिम तहाफुजात के अलावा डबल बेडरूम और राशन कार्ड के फरहमी का मुतालिबा किया और साथ ये भी बताया के मुसल्मानों के कई लड़के ग्रैजवेट हैं लेकिन नौकरी ना मिलने की वज़े से बेरुजगारी का शिकार बने हुए है और मुसलिम तबखा इंतेही दिगर गुसूरत हाल से दो चार है कमिशन ने एक उर्दू मीडेम स्कूल का भी चायजा लिया जहां कमसिन तल्बाव तालिबात ने बताया कि उनको पानी और फ्यान की जरूरत लाहक है लेकिन इसका इंतिजाम नहीं किया जा रहा है जिस पर कमिशन ने हैरत का इजहार किया और उनको हिदायत दी के इंकमसिन तल्बा को पानी और फ्यान की सहलत फ्राहम की जाए चेर्मिन कमिशन रामलो ने बताया कि हुकूमत ने अखलियतों के लिए मतादित इसकीमात को रोशनास करवाया है और रियासते लंगाना में जुम्ला एक्याथर अकलियती अकामती स्कूल्स खायम किये गए है और माबाखी अन्खरीब शुरू किये जाएंगे इसके अलावा मुस्लिम तबखे को बैंक खर्जजजाद के लिए सबसीड़ी भी फराहम की जा रही है और लाजमी है के बैंक खर्जजजाद के फराहमी में लित्व लाल का मुझाहरा ना करे इस मौके पर जिला कलेक्टर सत्या नाराएना, जेसी सत्या, आडियो स्रीनिवास, डीम डबल्यू शंकरिया के अलावा कांसलर दयानन, मुहम्मद अमजद, जाफर खान, अजीजजदीन और दिगर शरीक थे मास कम्यूनिकेशन एंड जरनलिजम, डिगरी के बाद एक अहम मास्टर डिगरी कोर्स है, जिसमें रोजगार के वसी जराय पोशिदा है, इस्तिफादा करने, माहरीन का तल्बा को मशवरा, मौला राजद, नेशनल अर्दी उनिवर्सिटी के शुवा जरनलिजम और मास कम्यूनिकेशन में दो साला अजामी रोजगार मास्टर कोर्स हमे जरनलिजम, मास कम्यूनिकेशन काम्यावी से चलाया आ जा रहा है, जिसके फारगेन, मुल्क और बैरुन मुल्क, प्रिंट और अलक्टरौनिक, मीडिया के आहम शोमे में खिदमत अंजाम देते वे, माशी तोर पर मस्ताकुम हो चुके हैं, इसलिए जरूरत इस बात की है के अर्दू इनिवसिटी के खुर्बजवार के इलाखजाद, बिलगसूस, तिलंगाना के आजला, निजामबाद करीम नगर, मेदक, महिबनगर, आदलबाद, नलगुंडा और मुल्क के दिगर मुकामात के जनलिजम में दिल्चस्पी रखन इस कुर्स में दाखिला लें और प्रिंट वो इलक्रानिक मीडिया में दस्तियाब बेशमार, रोजगार के सुनरी मौकों से इस्तिफादा हासिल करें। कालिंगी सहुलत से किया। देने की आखनी तारिक 9 जुलाई 2017 मकरर की गई है। इस कुर्स में दाखिले के बाद तल्बा और तारिबात को हाश्टल की सहुलत हासिल रहेगी। उन्हें पुरकाशिश, इस कालर्शिप भी दस्याब रहेगी। और आलामी मेयर की प्रिंट वो इलक्ट्रानिक मीडिया की सहुलतें और आहम शक्सियात के लिक्चर फ्राहम होंगे। इस कोर्स की तक्मील के बाद तल्बा अखबारात में रिपोर्टिंग, एडिटिंग, तर्जमे का इलावा टेलिविजन चैनलों पर न्यूज पढ़ने, इस्तेहरासाजी, एंकरिंग और मीडिया से मुतालिक काई रोजगार की सहुलतों के अहल बनेंगे। और लड़कियां भी परदे में रहे कर मुखतलिव मीडिया मुलाजिमते कर रही हैं और करने के मौकश भी हासिल कर सकती हैं। शेहर और अजला के चेनलों और अखबारात में भी काम करने के मौकश दिस्तियाब रहेंगे। इस बारे में डक्टर मुम्मद असलम फारूखी के खेलात को बगवर समात्व करें और अगर कोई तालेब या तालेबा सेसी या इंटर में अगर वो अर्दू पड़े हों तो वो इस यूनिसिटी के अर्दू मीडियम कोर्स में दाखिले के अहल होंगे इस दो साला कोर्स में 30 नशिस्ते हैं और बगर इंटरेंस के मेरिट की बनियाद पर युनिसिटिय में दाखिला होगा इस कोर्स की अहिमेत ये है कि आज मीडिया का हर तरफ चर्चा है और एक ऐसे दोर में जबके मुक्तलिफ इलाहों में अखबारात निकल रहे हैं अर्दू के बेशमार अखबारात निकल रहे हैं हिदराबाद और हिंदोस्तान मुलक भर में भी कई अखबारात निकल रहे हैं इसके अलावा शहर में और अजला में मीडिया के चैनल्स हैं जहांपर नियूस पड़ सकते हैं रिपोर्टिंग कर सकते हैं और मीडिया से मुतालिक जो काम होते हैं एंकरिंग है और जैसे अखबारात में सब एडिटर का काम है तर्जुमे का काम है इसके अलवा दीगर काम के लिए ये जो है कोर्स बहुत कारामद है युनिवर्श्टी के प्रोफेसर एहतेशाम साथ ने इस कोर्स के तारुफ के सिलस में जशन का माहूल निजामबाद बीजेपी ने भी जशन मनाया गंगरेडी ने कहा कि ये जीत नरेंदर मोदी की मरूने मिननत है जिनकी शादर करकरदगी और पॉलिसियों से अवाम मुतमाइन है और इन पर एतिमात करती है उत्तरपरदेश उत्तरखंड के नतायद बीज बीजेपी की शांदर कामियबी पर निजामबाद में बीजेपी कारकुनों ने सदर जिला बीजेपी परले गंगरेडी की खियादत में जबरदस जशन मनाया एक दूसरे पर जाफरानी रंग डाले गए जबरदस आतिश बाजी की गई और बड़े खायदीन ने ढोल बजा और कारकुनों ने रक्स करते हुए अपनी खुशियों का इजहर किया पार्टी आफिस के खरीब मनाये गए इजशन के बाद सहाफत को बयान देते हुए सदर जिला बीजेपी परले गंगरेडी ने बताया कि उत्तर परदेश और उत्तर खंड के अलावा दिकर रियासतों म बहतर मजाहरे बिल खुस्स उत्तर परदेश में तीन सो से जायद नशिस्तों पर शांदार काम्याबी ने साबित कर दिया है कि मुल्की अवाम वजिर आजम नरेंद्र मोदी की खियादत से मुतमाइन है और उन पर अटूट इतिमाद करती है कंगरेडी ने कहा कि अवाम व पंचम मीनी सारबातर का एननी कलो मोडी गार चेपटिनाट वंडी दीमाने टेशने देचे हुंदो बेद्दनात वराद्टू काक्टमं इदी तपकू तीन वाद दिर आरफ पज़ा कि बंद कल गिंदी में बंदू जेस्ताम में में मिंकेदो येस्ताम वनाट मेंडी मगदम किया कहा कि अवाम हुकूमत से मायूस हो रही है बिलخصوص मुस्लिम तबखा रियासती हुकूमत से मुतनाफिर हो चुका है उन्होंने कहा कि कांग्रेसी अवाम के मफादात की तक्मील करने वाली वाहिज सियासी जमात है महले फुलांग से तालोख रखने वाले सैक्रो नौजवानों ने सिटी जनरल सेकरेटरी कांग्रेस अईवाहिमत की खियादत में कांग्रेस में शमूलियत इख्यार कर ली इस प्रोग्राम में सदर जिला कांग्रेस ताहर बिन हमदान, इंचार्ज हलके असंबली कांग्रेस महिश कुमार गौर, सिटी सदर्ज केशुएनू, माजिद खान, जाविद अक्रम, अयूब खान, शिकारी, आनंत रेडी, राजरेडी, अब्दुलकरीम बबू और दिग उतरती है, और इसी पार्टी ने मुलक को तरखी की राहों पर गामजन किया, और मुलक में गंगर जमनी तहजीब और रितिहाद और भाईचारगी को फरुग दिया है, इन खायदीन ने बताया कि रियासती हुकुमत तमाम ही मोहाजों पर नाकाम हो चुकी है, और अवाम से किये गए वादों को पूरा करने से खासिर है, बिल्खुस मुस्लिम तबखे की बहबुत पर ये हुकुमत कोई तवज़ा नहीं देती, यही वज़ा है कि मुस्लिम तबखा इस हुकुमत से मतनफिर हो चुका है, और करी नाजवान कांगरेस में शमुलित अख्तियार कर रह करते हैं, कि सुनिक्त को बता है के सी यार जो जुबने बाते हो कि बावन में आए, सव वादे में आज पांच वादे में पुरने के, पांच वादे अशन तक पुरने के निजाम कॉलिज ग्राउंड में 19 मार्ज को अजिम उशान जलसयाम मुनकिद होगा जिसमें हजारों की तादाद में लोग शिर्कत करेंगे जिले सेक्रेटरी ने तश्यरी पोस्टर चारी किये और आवाम से बकसर शिर्कत की खोहश की सीपी एम के जिले सेक्रेटरी गंगा धरपा ने एक सहाफती बयान में बताया कि 19 मार्ज को हैदरबाद के निजाम कॉलिज ग्राउंड पर सीपी एम का एक अजिम उशान जलसयाम मुनकिद किया जा रहा है जिसमें कमोबेश एक लाग अफराद की शिर्कत की उमीद है इस जलसयाम के सिलसले में उन्होंने सीपी एम पार्टी आफिस में पोस्टर की रिसमी जराई अमल में लाई ये पोस्टर समर समिलन के नाम से मुनकिद इस प्रोग्राम की तश्यीर के लिए तबाग किया गया है उन्होंने कहा कि सीपी एम की जानिब से रियासती हुकूमत की नाकामियों को उजागर करने और साथी अवामी मसाइल से वक्वित हासिल करने के लिए गुजशता कई महां से पद्यात्रा की जा रही है और ये यात्रा वनिस मार्ज को ही हैदरबाद के निजाम कालिज पर एकताम पजीर होगी इस इजलास का मकसद ये है के अवामी मसाइल को उजागर किया जा सके और ये यात्रा के दोरान सामने अवामी मसाइल का इजार किया जाए उन्होंने बताया कि हुकुमत की जानिब से इस जल्से को रोकने की कोशिश की जा रही है और जल्से का निजम कॉलेज ग्राउन में इजाज़त देने से इनकर किया जा रहा है उन्होंने हुकुमत से मुतालिबा किया कि इस जल्से के इनकात के लिए फौरी इजाज़त फरहम की जाए उन्होंने इस जल्से में शिर्कत करने की अवाम से खोहश की जोटियावह रोधियो चियरत्त्र खोहस बैजसा बन्दम तो येकुँ अध्यान कुट को सुथ्ञ इजना फरहम की अवा फरहम की जैद्र अवाम की नुट पाधैतर आ रखोहु जाउश कार जिग्रोणको वायाँ जात्री होटी मवाजना पाधैतर को घ्रम का बैजिल्लौ एक पारोयम्ट को भूंपोख वक्षबाठी में शामाज के शामाज के संगाला आयगूरू अनी वड़कर अपरजित लो और तल्बा की जिन्दगी से खिलवार ना करने का मुतालबा किया एबी वीपी की खियादत में डिगरी के तल्बा ने इहतिजाजी धर्ना मुनजम किया और तेलंगाना यूनिवरसिटी के वाइस चैंसलर का अलमती पुतला नसरे आतिश किया तल्बा खायद ने बताया कि अचानक ही 16 मार्च से अमतिहानत का ऐलान किया गया है जबके प्रैक्टिकल अमतिहान 14 मार्च को खत्म हो रहे है और इसके इक्तिताम के अंदरून 2 एम अमतिहानत का इने खात हैरत अंगेज और खिलाफ खानून और तल्बा के साथ नाइनसाफी वो जल्म है तल्बा खायद ने बताया कि यूसीजी के रहनुमायाना हिदायत के मताबिख प्रैक्टिकल वो सालाना अमतिहान में कम असकम 20 दिन का फासला लाजमी है जबके उस्मानिया यूनिवरसिटी ने अमतिहान की तारीख 21 मर्च मकरर की है और तल्बा खायद नाइनसाफी या खिलवार की कोशिश की गई तो ABVP घते बरदाश नहीं करेगी और बड़े पैमाने पर यूनिवरसिटी पर एहतेजाद मुनजम किया जाएगा बच्चा मजदूर एक समाजी लानत है ये हमारा नहीं हुकूमती नारा है बच्चा मजदूरी के खिलाफ काम करने कई महकोमेजाद जुम्मेदार है मगर अब भी बच्चा मजदूर बोज उठाए नजर आते हैं तो सवाल ये है किया यहां खानून सर्मायदारों पर लागू नहीं होता अगर होता है तो फिर ये बच्चा मजदूर क्यों नजर आ रहे हैं मरकजी हुकूमत ने बच्चा मजदूरी पर पाबंदी आयत कर दी और बच्चा मजदूरी करवाने वाले को मुझरिम करार दिया गया है और सख्त सजाओं का इंतबाद दिया गया और बच्चों की बैबूद और तहाफूस के लिए कई महकूमजाद खायम किये गए जिसमें चैड़ वेरफर चैड़ लेबर के अलावा दिगर महकूमजाद शामिल है इन महकूमजाद की जम्यदारी है के बच्चा मजदूरों को मजदूरी से नजात दिलाएं और उनका स्कूलों में दाखला करवाएं मायकूमजादी सदा पर अगर रिकार्ट का जाइजा ले आ जाए तो मालूम होगा के हमारे उहदेदार इंत्याई फर्जशानासी और मेनस से काम कर रहे हैं और बच्चा मजदूरी का खातेमा कर दिया गया है और इन बच्चा मजदूरों को इसकूलों में दाखिल करवाया गया और हुकूमत भी इन आदादों शुमार पर खुछ होती है और बगलें बजाती है लेकिन हकीकत क्या है क्या वाकई बच्चा मजदूरी का खातेमा हो चुका है या फिर किसी दूसरे तरीखे से बच्चा मजदूरों से जिबरी मजदूरी ली जा रही है और भारी मावेजे लेकर बच्चा मजदूरी करवाने वालों का ताफूस भी क्या जा रहा है नवी पेर्ट मंडल के मौज़े दर्मारा में खरीब पांसता च्छे एटों की भट्या है जहां मुक्तली मुकामाद से मजदूरों को लाया जाता है और उनको बंदी मजदूर की तरह गुलामी पर मजबूर किया जाता है क्योंके ये लोग यहां अजनबी होते हैं और मुकमिल तोर पर बट्टी के मालिक के रह मुकरम पर रहते हैं लहाजा इन से माहिदे करवाए जाते हैं और बाईलों की तरह सक्त मिनत ली जाती है और साथी इनके छोटे वो कमसिन बच्चों से भी जिबरी मजदूरी ली जाती है और ये सुब कुछ धर्ले से क्या जा रहा है मालुआ के इन बट्टियों के मालेकिन इनका ही असर और रसूख के मालिक हैं और साथी वो मतालिका महिकमजास से अच्छे तालुखात रखते हैं लहाजा इन पर गर्फ करने आला कोई भी नहीं होता लहाजा इनकी धर्ले से मनमानिया जारी हैं जब बट्टियों पर हमारे नुमाइंदे ने बच्चा मजदूरों को देखा तो वहरत का शिकार हो गया किस तरा कमजिन बच्चे मिठी में आलुदा हैं और भारी इटों के बोच को ठाने पर मजबूर वो बेबस हैं इन कमजिनों को स्कूल की जरूरत थी इनके हातों में खिलोने होने चाहिए थे चहरे पर मुस्कराट होनी चाहिए थी लकिन ऐसा कुछ भी नहीं है ये बच्चे इसकूलों से मीलो दूर है किताबें इनके तसवर से भी बाहर है इनके हातों में खिलोने की जगा मिठी की इटे है और चहरे पर मुस्कराट की जगा हस्रतों यास और बेबसी वो मजबूरी जलकती नजर आ रही है इस सिलसले में मुकामी तहसिलार से तफसिलात मालूम करने की कोशिश की गई मगर वो आफिस में मौजूद नहीं थे मुकामी आराई ने कुछ भी बताने से इंकार कर दिया और सिर्फ इतना ही बता सका के इन भट्यों को चलाने की मालेक इनको कोई खानूनी इजाज़त हासिल नहीं है और इजाज़त नहोने के बावजूद मैकुमजात, रीवीन्यू, चैल्ड लेबर, चैल्ड वेलफर, आरवीम, मैकुमा तालीम, पोलिस, लेबर, माइन्स के होते वे भी यहां धर्ले से कारोबार हो रहा है और खानून की धज्या भी बिखेरी जा रही है जिस खानून पर अमली नहीं होता वो खानूनी क्यों यह अवाम का सवाल है नाजरीन अब देखेंगे रियासती, होमी और आलमी मनजर नामा बीजेपी की कामियाबी, बीजेपी नजरियात और मोदी की शख्सियत का नतीजा है गरीबों की फलाही स्कीमात ने भी इस कामियाबी में एहमरूल अन्जाम दिया अमिश शाह का बयान बारतिया जंता पार्टी के सदर उमीश शाह ने उत्तर परदेश और उत्तरकण में कामियाबी को पार्टी का नजरिया और वजिराजम नरिंदर मोदी के गरीबों के लिए फलाही स्कीमा और तरकी पसंद नजम उकरानी में अवाम के एतिमात की जीत खरार दिया अब तक के नताइज और उजानात की बुनियाद पर पार्टी को जबरदस कामियाबी मिलने के आसार के मदे नजर मिश्टर शाह ने टूइट करके कहा के बीजेपी पर एतिमात करके इस तारिख की फसला देने के लिए यूपी के आवाम को जबरदस मुबरकबाद पेश है उन्होंने कहा के ये बीजेपी के नजरिया और वजीराजम की गरीबों के लिए फलाही इसकी मोपर अवाम के एतिमात की जीते उन्होंने इस फता के लिए तमाम कारकुनों और वजीराजम नरनमों दी और रियासत में पार्टी के सदर केशु परसाद मुर्या को भी मुब पार्टी को मिली बत्री इनकामियाबी के लिए वहां के अवाम का शुक्रिया अदा किया। राजना सिंगी ने नतायच के रोजानात के पेशे नजर टूट किया कि इस तारिखी जीत के लिए हम सभी उत्तर पर्देश और उत्तरकंड के अवाम का शुक्रिया अदा करते हैं। बिजली के मरकजी वजीर प्योज गोईल ने कहा कि इन नतायच से तैहो गया के मुलक अवाम वजिर आज़म नरेंदर मोदी के साथ हैं। उन्हें पार्टी पे बरोसा जाहर करने के लिए उत्तर पर्देश और उत्तरकंड के अवाम का शुक्रिया अदा किया। आम आदमी पार्टी के सरवरा केज रॉयल ने इनतायच को अवाम का फैसला खरार दिया और कहा के हम आवामी फैसले का एहतराम करते हैं। पर तमाम कारकुनों ने बहुत मेहनत की हमारी भी जद्व ज़ह जारी थी और आगे भी ये जद्व ज़ह जारी रहेगी। पार्टी की मिंबर एसमबली सोमनाद भारती ने कहा कि ये हमारा पहला तजरुबा है अब हमें देखना है कि हम से कहां चूक हुई हम सियासत में नए हैं हम नंबर गेम को बहुत अच्छी तरह से नहीं समझते हम मेहनत पर यकीन करते हैं। दहली से बाहर गोवा और पंजब एसमबली के लिए पहली बार इंतेखाबी महिदान में उतरी आमादमी पार्टी को इन दोनों ही रहासतों में जीत की उमीद थी। उटिंग के बाद सर्वे में भी पंजब में आमादमी पार्टी और कांगरेस का दर्म्यान कांटे की टकर होने की बात कही गई थी। जिसके पेशे नजर पार्टी के कारकुनों ने केजरिवाल की रियाशगा पर काफी सजावट कर रखी थी लेकिन मतवखे नतायज ना आने पर जैशन फीका पड़ गया। ताहम पार्टी के के गईरों का अब भी ख्याल है कि पंजाब अरुगा के इंतिकाबात के नतायज आमादमी पार्टी की तवकों के मताविक खवाह ना हो लेकिन पार्टी की सियासी पहुच में इजाफा हो चुका है। इस से केजरिवाल का ख़द यकीनन बढ़ेगा। पार्टी ने तहली के इलावाद दूसरी रियासत में पहली बाट ठीक टाक मौजूदी दर्जिक करवाली है। 2014 की मोधी लहर अब की बार उत्तरपर्देश और उत्तरखण में नजर आई। बीजेपी को गहर मामूली कामियाबी। 14 साल बाद बीजेपी यूपी हुकुमत में वापस हुई। 2014 के लोकसाबा इंतिकाबात के मनजर पर च्छा जाने वाले वजिराजम नरेंदर मोधी की लहर आज एक मरतबा फिर उत्तरपर्देश और उत्तरखण में उभर कर सामने आई है। बारतिया जनता पार्टी उत्तरपर्देश में 14 साल के तवील वक्वे के बाद एक बार फिर एक्तिदार के तक्त पर गमजन हुई है। महीं पाड़ी रियासत उत्तरखण में भी बीजेपी काफी मस्बुत पोईशन में है। तहम कांग्रेश के लिए ये काफी ख़ु़वार इत्फाक है कि पंजाब के एक्तिदार में इसके वापिस होने के वाज़े इचारे सामने हैं। कांग्रेस के लिए ये भी खाबिले जिक्र है कि गौवा में अब तक ओटों की गिंती में वो बरतरी बनाए हुए है समाजबादी पार्टी में शिक्स्त को लेकर एक बर फिर तनाओं का माहौल शियुपाली आदव ने कहा कि ये बीजेपी की जीत नहीं बलके गुरूर वो तकब्र की हार है उतर परदेश इसम्बल इंतिखाबाद के नताज आते बीजेपी को अक्सिरत हासिल हो रही है इदर समाजबादी पार्टी में शिक्स्त को लेकर इलजाम तराशियों का दावड शुरू हो चुका है इंतिखाबाद के दौरान मुकमल तोर पर हाशे पे खड़ा कर दिये गए इसपी के साबिख सुभाई सदर शुपाल सिंग ने वजरियाला अकलेश यादो पर हमला बोलते वे का के ये घुमंड की शिक्स्त है शुपाल यादो ने इजहार को समाजबादी पार्टी की शिक्स्त मानने से इनकार कर दिया उन्होंने कहा कि ना तो समाजवादी पार्टी की शिकिस्त भी है और ना ही ये समाजवादी पार्टी की शिकिस्त है बलकि ये घुमंड की शिकिस्त है वाज़ रहे कि ना ताय जाने से पहले ही समाजवादी सफों में अकलेश पर दर्ले से हमने होने शुरू हुए इसकी शुरुआत मुलाहिम सिंग की दूसरी बीवी साधना यादो ने की उन्होंने कहा था कि किसी को भरोसा नहीं था कि अकलेश बागी हो जाएगा जिस सरा मुलाहिम सिंग आदो और शुरुपाल आदो की तोहीन की गई है वो नहीं होनी चाहिए थी उन्होंने कहा था कि मुझ पर भी कई छुटे इल्जाम लगाए गए हैं जो अब मैं बरदाश नहीं करूंगी इन्तिखाबी नतायच बीजेपी की अवामी मقбूलियत का नहीं A-V-M मशीनों की गडबड का कमाल है B-S-P सदर ंरकी ऐलेक्शन कमिशंस से शिकायत बहुजन समाच पार्टी ने इलेक्शन कमिशंस से इन्तिखाबी नतायच को रद कर देने का मतालिवा क्या है बहुत जन समाज पार्टी के मताबिक AVM मशीनों में जबर्दस गड़बड़ी हुई है ख्याल रहे कि उत्तर परदेज में BJP की हुकमत बनने जा रही है और BJP को खरीब 300 से जाय सीटे मिली है जबके BSP का तकरीबन सफाया हो चुका है अपने शिकिस पर बोलतेवे BSP स्प्रीमो मायावती ने कहा कि AVM मशीनों में गड़बड़ी हुई है उन्हें इलेक्शन कमिशन से नतायच को रदग करतेवे AVM मशीनों की जगा बैलेट पेपर के जरीए ओटिंग करवाने का मतालिबा क्या है मायावती ने कहा कि मुस्लिम ब्रादरी का कहिना है कि उन्हें बीजेपी को ओटी नहीं दिया तो फिर मुस्लिम अक्सरिती लागों में बीजेपी को कैसे जीत मिली है BSP स्प्रीमो में ने कहा कि अमीश शाह और नरेंदर मुदी अगर जरा बराबर भी इमानदार है तो उन्हें एलेक्शन कमिशन को खदलिक कर दुबारा बैलेट पेपर के जरिये वोटिंग की अपील करनी चाहिए महमुद अब्बास को डोनाल टरंप ने वाइट होस मद्धू किया टरंप चाहते है के मुजाकिरा से अमन की रहे हमवार हो अमरीकी सदर डोनाल टरंप ने फिलस्तिनी सदर महमुद अब्बास को वाइट होस मद्धू किया है टरंप ने सदर का अवदा समाले के बाद पहली बार कल फिलस्तिनी सदर से फोन के जरिये बात चीट करते हुए उन्हें अमरीका आने की दावद दी टरंप ने फिबरोरी में इसराईल के वज़ेराजम बिन जामिन नितनियाहू की मेजबानी की थी इस मीटिंग में टरंप ने इसराईल फिलस्तिन तनाज़े के हैल के लिए एक देर पाँ अमरीकी एहद को खतम कर दिया था टरम के तरजमान शानिस पाह सर ने कल इस बात की तज्दीक कि कि अमरीकी सदर ने अबास को मदू किया है और वो जल्दी वाइट होस आने वाले हैं सदर ने फलस्तिनी सदर से कहा कि वो फिर अमन मजाकरात को आगे बढ़ाना चाहते हैं मौसल में इसलामिक स्टेट ने कीमियाई हमले नहीं किये इसके कोई सबूत नहीं मिले अखवाम मतहदा में इराकी सफीर का बयान इराक ने का कि मौसल में दौलत इसलामिया की जानिब से कीमियाई हत्यारों से हमले का कोई सबूत अभी तक नहीं मिला अखबार मुतायदा में एराक सफीर मुम्मद अलिय हलाकम ने दरुरुमत बगदाद में हकाम से कहा कि दाइश की तरफ से कीमियाई हत्यारों से हमले के वागई कोई सुबूत नहीं है इस्लामी स्टेट का ही एक दूसरा नाम दाइश है अखबार मुतायदा ने कुछ ताफते कहा था कि एक कुमार से मुसल पर दौरत समया शायद कीमियाई हत्यारों से हमला कर रहा है जिसमें खवातिन और पच्चों समयत कुल बारा अफराद हलाक हुए हैं मुसल में अमरीकी हमायत आफता एराकी सेकुरिटी फोर्सेज और देश्यत गर्दों के दर्मियान जंग जारी है आखिर में सुर्खियां एक बार फिर बच्चा मजदूर एक लानत है किसके लिए एक सवाल अगर हुकुमत इसको गलत समझती है तो महकुमजात इसको रोकते क्यों नहीं अगर महकुमजात रोकते है तो फिर ये बच्चा मजदूर कैसे हुकुमत की फलाई इसकी मासे भरपूर इस्तिफादा करे क्योंकि ये आपका हक है मुसल्मानों की सुरत अहाल का जायजाले ने पहुचे बी जे पी कमिशन के चेरमेन का मशवरा उन्होंने मुसल्मानों से मुखतलिव इस्तिफसारात किये भी जे पी को उतरपर्देश और उत्रखन में शांदार काम्याबी भी जे पी में जशन का माहूल ये मोदी की करिश्माती शख्सियत का नतीजा है बीजे पी खायदीन का बयान टरम्प ने फरिस्तिनी सदर को वाइट हाउस मुदू किया टरम्प इस खिते में अमन मुजाकिरत के खवा हैं उन्होंने कहा के बहमी बाची थी अमन की राह हमवार करेगी खबरे इतनी नई खबरों के साथ फिर मुलाखात होगी तब तक के लिए दे अजासत तल्ला हाफिज